तो यह जो जगह आप देख रहे हो यह है नागपूर से 100 किलोमेटर दूर एक जगह में आके फ़स चुकाम तो लगबख साढ़े तीन मेनों में पूर्णे में लॉकडान में फसा हुआ था तो अब तो घर वापस जाना ही पड़ेगा कि खाने पीने का भी बहुत प्रॉब्लेम हो रहा था तो फाइनली मैंने डिसाइड किया कि वाया रोड में ट्रावल करूंगा पूर्णे से ओडिस आराम से हम नापपूर से 100 km दूर तक आही गये थे हमारी गाड़ी जंगलों के बीच से वह के आती रही हुआ है हुआ है हुआ है है उसी दोरान अचानक से कोई एक चीज हमारे गाड़ी के सामने आती है अब है अभी तक हम शूब नहीं कि यह थी वह हम गाड़ी से उताने के बाद बहुत कोशिश किया हुआ है उसे दूने की पता ही नहीं चला कि और क्या था लगबद अशी के स्पीड में गाड़ी थी और अर इतने ज्यादा स्पीड में कोई एक सामने आता है और अचानक से एक सब्सक्राइब जाता है और हम बहुत दूनने की कोशिज किये पर कोई नहीं मिला उदर ड्राइवर के मताबिक सायद वो एक सवर था पर कोई पूर नहीं है पर जाते जाते उसने गाड़ी का पूरा सत्यानास कर दिया गाड़ी का रेडियेटर कूल एंड टैंक सब कुछ तोड़ दिया जिसके वाज़े से गाड़ी ब्रेकडाउन हो गई और घाना जंगल था दूर दूर तक कुछ तिखने रहा था बट मुश्किल से एक लाइट दिखी होने इस रोड को दूर से तो हमने डिसाइड किया कि चलो वहां तक चलते हैं नाखपूर जो की 100 किलोमेटर दूर था वहां से तो हमारे ड्राइवर साइब ने उनके दूसरे बंदों को वहां से कॉल करके बुलाया क्योंकि डिसाइड किया गया कि गाड़ी को खींच के लेना पड़ेगा तो लगबद 2,5 गंटे बाद नाखपूर से गाड़ी आती है हमारी गाड़ी को खींचने के लिए तो कुछ इस तरह से अल्मोस्ट रात के 11 बजे जब हमारा ब्रेकडाउन हुआ तो हमें 100 किलोमेटर कवर करने के लिए लगबद 6 गंटे लगए और अगले दिन जब गाड़ी को गैरेज में टाला गया रिपेर के लिए तो उसकी बोड मापूर से निकले रॉर के लागे लिए वो कहता है ना जैसे हर अंधेरी के बाद सुबह आती है ठीक उसी तरह भले जर्वी में थोड़ा सा एडवेंचर हो गया मेरे साथ लेकिन मज़ा आया और अगले दिन ठीक सुवह साड़े साथ आठ विजे तक मैं अपने घर पहुं घर पर पोने में पढ़ा हूं माँ स्क्राइब पें रहा हूं अगले 14 दिन तक मुझे कॉरंटन में हॉम कॉरंटन में रखा गया है क्योंके अगले दिन में कोवीड-19 की टीम आई गाड़ी लेके और मुझे जुलाई एट तक घर से ना बाहर निकलने की बोला गया है और म मैं यह आपको बता दू के मेरा एक्स्पीरियंस कैसा रा भाया रोड का अभी तो 14 दिन तक मुझे कुछ नहीं करना घर के अंदर पड़ा रहूंगा अगर मॉका मिलता है तो नेक्स वीडियो पर बनाके यूटूब में डाल दूंगा थैंक यू सो मच फॉर वाचिं दिस आय हो इतना दिर तक तो प्लीज लाइक का बटन दबाके ही जाना थैंक यू सो मच